वेरी welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बहुत ही बड़ी वैकेंसी आई है साथियों, एक बहुत ही बड़ी वैकेंसी का एक कह सकते हैं एक बड़ा सा पार्ट आया हो वैकेंसी का। यहाँ पे टोटल अड़तीस हज़ार सीटों पर वैकेंसी आने वाली है। तो इसको पार्ट वाइज अभी कर सकते हैं। पहला पार्ट है जहाँ पर चार हज़ार प्लस वैकेंसी आई हुई है और ये सभी Permanent पोस्ट है। Eklavya Vidyalay vacancy, Eklavya विद्यालय से निकली है बम्पर वैकेंसी। कौन कौन से पोस्ट है मेरे दोस्तों, वो है पीजीटी, टीजीटी टीचर, पीजीटी और टीजीटी टीचर है यहाँ पर। प्रिंसिपल का भी पोस्ट है, असिस्टेंट है, लैब असिस्टेंट और अकाउंटेंट और भी बहुत सारे पोस्ट हैं साथियों। और टोटल जो वैकेंसी है फोर्टी फोर थाउजेंड प्लस है। और यहाँ पर जो वैकेंसी टोटल आने वाली है वो अड़तीस हज़ार के लगभग वैकेंसी आएगी, जिसमें से चार हज़ार आई और चौंतीस हज़ार वैकेंसी आने वाली है। इसी प्रकार फेज वाइज रिक्वायरमेंट को देखते हुए वैकेंसी आनी है। तो एग्जाम बेस्ड सिलेक्शन है आपका, एग्जाम के माध्यम से सिलेक्शन होगा। अप्लाइंग मोड जो है मेरे दोस्तों वो ऑनलाइन है और लास्ट डेट इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस है। ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी, आप किसी भी स्टेट से आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। तो चलिए देखते हैं साथियों, ये देखिए, ये आपका है E M R S dot tribal dot gov dot in पर जाकर इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक आवेदन कर सकते हैं। ये आपका वेबसाइट है, है ना। शुरू में आपको वेबसाइट दिख गया, E M R S dot tribal dot gov dot in पर जाकर इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस तक आवेदन कर सकते हैं। कुछ दिनों पहले ही आपके लिए कहा एक न्यूज़ था कि national education society for tribal student, है ना, एन ई एस टी एस ने एकलव्य स्कूल में टीचिंग और नॉन टीचिंग पदों पर भर्ती के लिए नियम जारी की थी। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले केंद्रीय मंत्री जो कि ट्राइबल मिनिस्टर हैं अर्जुन मुंडा, श्री अर्जुन मुंडा जी ने कहा था केंद्र सरकार अगले तीन साल में एकलव्य स्कूलों में, जो एकलव्य स्कूल है बहुत ही महत्वाकांक्षी परियोजना है, बहुत ही महत्वाकांक्षी स्कूल है केंद्र सरकार की, वहाँ पर अड़तीस हज़ार शिक्षकों एवं सहायक कर्मियों की भर्ती निकालेगी। यानी टीचर्स हो गए और उसके बाद और भी जैसे क्लर्क वगैरह हैं, इन सभी को मिलाकर अड़तीस हज़ार पदों पर भर्ती निकालेगी अगले तीन चरण में। तो पहले चरण की भर्ती अभी स्टार्ट हो गई है, जिसमें चार हज़ार पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन निकाल दिया गया है और आपके पास अभी सफिशिएंट समय है, एग्जाम पे सिलेक्शन है। यहाँ पे देखिए ई एस एस ई दो हज़ार तेईस के जरिए भर्तियाँ होगी। पेपर ओ एम आर सीट पर होगा, यानी एग्जाम आपको ऑनलाइन नहीं होगा, पेपर ओ एम आर सीट पर होगा। परीक्षा का मीडियम हिंदी और अंग्रेजी दोनों होगा, आप जिसमें कंफर्टेबल हो आप एग्जाम दे सकते हैं। वैकेंसी किन किन पदों पर है, देखिए प्रिंसिपल के लिए तीन सौ तीन पदों पर वैकेंसी है। यहाँ पर आपको पीजी चाहिए और बीएड चाहिए।
इसके अलावा यहाँ पे कहा कहा जा रहा है बतौर वाइस प्रिंसिपल पीजीटी टीजीटी के तौर पर कम से कम बारह साल का अनुभव हो, यानी आपका टीचिंग एक्सपीरियंस भी चाहिए, तभी आप प्रिंसिपल बन सकते हैं। अधिकतम आयु फिफ्टी रखा गया है। तो ये वैकेंसी फ्रेशर्स के लिए तो बिल्कुल नहीं है, जो जॉब में है उनके लिए है। अब देखिए PGT post graduate teacher ten plus two में आप पढ़ाएंगे, पीजी प्लस बीएड चाहिए, अधिकतम आयु सीमा फोर्टी ईयर है, तो यहाँ पे आप कंफर्टेबल हैं, बिल्कुल फ्रेशर्स। और बाईस सौ छियासठ वैकेंसी है, अच्छी वैकेंसी है साथियों। अब देखिए पीजीटी कंप्यूटर साइंस, अलग अलग विषयों का कंप्यूटर साइंस की वैकेंसी है। इसी प्रकार अकाउंटेंट में थ्री सिक्सटी वन आपकी कॉमर्स की डिग्री चाहिए, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ नहीं मांगा गया है, आप बस बी कॉम हो तो आप अप्लाई कर पाएंगे। मैक्सिमम एज थर्टी ईयर रखा गया है। जूनियर सेक्रेटरिएट असिस्टेंट, यहाँ पर कहा गया बारहवीं पास, कम से कम पैंतीस शब्द प्रति मिनट की गति से इंग्लिश टाइपिंग या तीस शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी टाइपिंग आपको आनी चाहिए। मैक्सिमम एज थर्टी ईयर है। लैब असिस्टेंट की भी वैकेंसी है थ्री सेवेंटी थ्री, या दसवीं पास मांगा गया है, एवं लैब टेक्निक में डिप्लोमा सर्टिफिकेट या बारहवीं साइंस साइड से पास हो, यानी अगर आप टेन प्लस टू साइंस से किए हैं तो भी आप यहाँ पे भर सकते हैं। और देखिए टोटल जो वैकेंसी है सभी को मिलाकर वो चार हज़ार बासठ पदों पर वैकेंसी है। और अधिकतम आयु सीमा में जैसा छूट मिलने का प्रोविजंस है, S C S T O B C है ना, एस सी एस टी को फाइव ईयर मिलता है, ओ बी सी को मैक्सिमम एज में थ्री ईयर का रिलैक्सेशन मिलता है, तो वो यहाँ भी जारी है, आपको यहाँ भी मिलने वाली है। नोटिफिकेशन के लिए मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से कर सकते हैं। प्रिंसिपल के लिए आपको टू थाउजेंड है एप्लीकेशन फ़ी, पीजीटी टीचर के लिए पंद्रह सौ, नॉन टीचिंग के लिए वन थाउजेंड, सभी पदों के लिए जैसे कि एस सी एस टी दिव्यांग इनके लिए फीस ज़ीरो है, और वुमेन भी इसमें शामिल कर लीजिए, इन सभी के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं रखा गया है। तो पूरे नोटिफिकेशन को देख लें आप, यहाँ पर उनका डिटेल्स है नोटिफिकेशन का। आपका आवेदन करने का जो अंतिम तिथि है इकतीस जुलाई यहाँ पर दे दी गई है। ऑनलाइन मोड में आपको अप्लाई करना है। यहाँ फ़ी रखा गया अलग अलग कैटेगरी का, प्रिंसिपल दो हज़ार, पीजीटी टीचर पंद्रह सौ, नॉन टीचिंग स्टाफ वन थाउजेंड। इसके बाद एग्ज़ाम का जो पैटर्न यहाँ पे ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम दिया गया है। यहाँ पे जो अगर आप टीचिंग पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं आपको 180 मिनट्स यानी थ्री आवर्स आपको समय दिया जाएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। और अगर नॉन टीचिंग है तो 150 यानी आपको कह सकते हैं कि यहाँ पे ढाई घंटे का ढाई घंटे का समय मिलेगा नॉन टीचिंग स्टाफ्स के लिए। और ये भी आपको ऑब्जेक्टिव मोड में एग्ज़ाम होगा। आपको एग्ज़ाम के बारे में बाद में सूचना मिल जाएगी और हमारे चैनल के माध्यम से भी आपको मिल जाएगी, इसके लिए आप परेशान ना हो, हम यहाँ पे वीडियो अपलोड कर देंगे। और पूरा पोस्ट को यहाँ बाइफर्केट कर दिया गया है, देख लें आप। प्रिंसिपल 303, पीजीटी बाईस सौ छियासठ, accountant three sixty one, junior secretary assistant J S A seven fifty nine, lab assistant three seventy three, total चार हज़ार बासठ, फोर थाउजेंड सिक्सटी टू। यहाँ प्रिंसिपल की वैकेंसी को भी अलग अलग बांटा गया है कैटेगरी वाइज। फिर पोस्ट ग्रेजुएट टीचर में कितने विषयों में वैकेंसी है ये भी देख लें आप, टोटल ग्यारह विषयों में वैकेंसी है। English, Hindi, math, chemistry, physics, biology, history है ना, geography, commerce, economics, computer science. और यहाँ पर टोटल पोस्ट दिया गया है, टोटल पोस्ट कितना है तो इंग्लिश में दो सौ छियालीस, हिंदी में दो सौ, मैथ्स में टू फोर्टी फोर, केमिस्ट्री में वन सिक्सटी नाइन, ऐसे ही टोटल दो हज़ार छियासी पदों पर ये वैकेंसी है आपका सिर्फ टीचिंग स्टाफ के लिए। तो नंबर ऑफ पोस्ट काफ़ी अच्छा है और सैलरी भी काफ़ी शानदार है। आप सैलरी भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब यहाँ देखिए पोस्ट ग्रेजुएट थर्ड लैंग्वेज, जो लैंग्वेज पे पेपर होते हैं उनके लिए वैकेंसी है मराठी, उड़िया, तेलुगु, संस्कृत, बंगाली, संथाली, इन सब के लिए भी यहाँ पे शानदार अपॉर्चुनिटी, इतने इतने सब्जेक्ट की वैकेंसी एक साथ आ गई है, तो उनके लिए सुनहरा अवसर है जॉब प्राप्त करने का। नॉन टीचिंग स्टाफ्स में भी वैकेंसी को आप देख लें, यहाँ पे स्क्रीनशॉट आप ले लें, क्योंकि सबको बारे सबके अगर डील करें हम तो काफ़ी वीडियो लंबा हो जाता है मेरे दोस्तों, इसीलिए मैं सभी चीज़ों को डील नहीं कर रहा हूँ। आपके पास यहाँ पे पहुँच करके आप इसे स्क्रीनशॉट ले लें, देख सकते हैं। तो आगे बढ़ते साथियों, अब नई चीज़ों की बात करते हैं। वेतन, जो कि सबसे बड़ी बात है, वेतन कैसे मिलेगा, सैलरी कितनी मिलेगी। जैसा मैंने कहा Permanent पोस्ट है, सैलरी तो शानदार रहने वाली है आपका। देखिए प्रिंसिपल के लिए अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख नौ हज़ार दो सौ, क्या हैंडसम सैलरी है बिल्कुल। Post graduate teacher PGT, PGT किसी भी विषय में आप हैं सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ, गजब। इसके बाद अकाउंटेंट के लिए लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ, ये भी ठीक है। जे एस ए जूनियर सेक्रेटरी में आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ, इसका लैब असिस्टेंट में अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ। तो ये आपकी सैलरी हो गई। ये सैलरी आपको दिल खुश कर देगी, आपको पढ़ाने के लिए मजबूर कर देगी। और ये देखिए मोड ऑफ एग्जामिनेशन आपका ओ एम आर पर होगा और पेन पेपर से होगा, एग्जाम कंप्यूटर बेस्ड नहीं होगा। क्वेश्चन पेपर आपका रहेगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में। एग्जाम पैटर्न में यहाँ पे दिया गया, देख लें एग्जाम पैटर्न कि exam objective type one thirty marks and language competency test twenty marks मिला के आपका वन फिफ्टी का होगा। Personality test interview forty marks का होगा। और आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर्स होगा यहाँ पे दे दिया है, एग्जाम कहाँ कहाँ पे होगा। तो आप देखें ऑल इंडिया लेवल की वैकेंसी है, तो आपको एग्जाम सेंटर बहुत सारे हैं और लगभग हर एक स्टेट में आपको सेंटर्स मिल जाएंगे, है ना। स्टेट्स है और एग्जाम सिटी यहाँ पे दिया गया है। आप जिस भी सिटी से हैं, जब एग्जाम्पल अगर आप असम से हैं तो आपका सेंटर्स गुवाहाटी में होगा, बिहार से तो आपका सेंटर्स पटना में होगा, चंडीगढ़ से तो आपका सेंटर्स चंडीगढ़ में होगा, है ना, छत्तीसगढ़ तो रायपुर में होगा। इसी तरह पूरा यहाँ पे दे दिया गया है।
इसी प्रकार आप आगे बढ़ते हैं तो लगभग हर एक स्टेट में वैकेंसी है। जैसे यहाँ पे झारखंड से अगर आप हैं, ठीक है, झारखंड दिया गया, झारखंड की से फॉर्म भरते आपके सेंटर रांची रहेगा। तो ये साथियों बहुत ही शानदार अवसर, आप सभी को जरूर से जरूर अप्लाई करें। Thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1. Have a nice day to all. साथियों आप भी चाहते हैं आपको ऑल ओवर इंडिया कहीं भी वैकेंसी आती है इसकी सूचना मिले, समुचित गाइडलाइन मिले, बिल्कुल मुफ्त में तैयारी करना है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और जुड़ने के लिए कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल बटन को क्लिक करें ताकि आने वाले इस प्रकार के सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले, आप उसे देख सकें, अपडेट रह सकें, अपनी तैयारी कर सकें। Thank you, धन्यवाद। Have a nice day to all.